इस वीडियो में करेंगे कक्सा दसमी परसनावली 15.1 का परसन संख्या 10 देखेंगे क्या है एक पीगी बैंक में 50 पैसे के 100 सिक्के हैं रुपे एक के 50 सिक्के हैं रुपे दो के 20 सिक्के और रुपे 5 के 10 सिक्के हैं यहाँ पे पीगी बैंक से मतलब क्या है यहाँ पे आपके पास मान लिया एक गुलक है उसके अंदर 50 पैसे के कितने सिक्के हैं 100 सिक्के एक रुपे के कितने सिक्के हैं 50 सिक्के और रुपे 2 के 20 सिक्के और रुपे 5 के 10 सिक्के हैं यदि पीगी बैंक को हिला कर उल्टा करने पर कोई एक सिक्का गिरने के प्रिणाम सम प्राइक हैं तो इसकी क्या प्राइकता है कि वह गिरा हुआ सिक्का 50 पैसे का होगा और दूसरे बाग में हमने क्या निकालना है रुपे 5 का नहीं होगा तो सबसे पहले इसमें देखो हमें क्या दिया गया है 50 पैसे के 100 सिक्के हैं तो लिखेंगे 50 पैसे के 50 पैसे के सिक्को की संख्या इस तरीके से लिखेंगे कितने हैं हमारे पास 100 है उसके बाद एक रुपे के हैं तो एक रुपे के सिक्को की संख्या वो कितनी हैं हमारे पास 50 सिक्के हैं एक रुपे के और दो रुपे के सिक्के कितने हैं वो भी लिखेंगे दो रुपे के सिको की संख्या 20 सिक्के हमारे पास 2 रुपे के हैं उसके बाद 5 रुपे के भी हैं तो 5 रुपे के सिको की संख्या वो कितनी है 10 अब हम ये देख लेंगे कि पीगी बैंक के अंदर कुल कितने सिक्के हैं तो कुल सिक्को की संख्या लिखेंगे, यहाँ पे कुल सिक्को की संख्या क्या हो जाएगी हमारे पास इसका सम कर लेंगे, जोड कर लेंगे 100 और 50, 150, 170 और 10, 180 तो हमारे पास कुल सिक्के कितने हो गए, यहाँ पे 180 हो गए पहले बाग में हमने क्या निकालना है हमें प्राइकता निकालनी है कि जो सिक्का निकले वो पचास पैसे का होना चाहिए तो किस तरिके से निकालेंगे यहां पे सबसे पहले लिखेंगे हम पचास पैसे के सिक्को की संख्या हमारे पीगी बैंक में कितने सिक्खे हैं टोटल पचास पैसे के सो सिक्खे हैं और कुल सिक्खे हमारे पास कितने हैं कुल सिक्खे या फिर कुल सिक्खो की संख्या हमारे पास है एक सो असी अब हमें किसकी प्राइकता निकालनी है पचास पैसे के सिक्केगी पचास पैसे का सिक्का इसकी प्राइक्ता ग्यात करनी है तो कैसे निकलेगी यहाँ पे लिखेंगे हम पचास पैसों के सिक्कों की संख्या पचास पैसे के सिक्कों की संख्या या फिर सिक्के की संख्या और इसको किस से भाग कर लेंगे हम कुल सिको की संख्या से क्या लिखेंगे यहाँ पे कुल सिको की संख्या सिको की संख्या इससे भाग कर लेंगे तो हमारे पास प्रायक्ता आ जाएगी क्या आएगी देखते हैं यहाँ पे प्रायक्ता पचास पैसो की 50 पैशो की बराबर है 50 पैसे के कुल कितने शिक्ये थे हमारे पास 100 भाग में कुल शिक्ये कितने है 100 C अब इसको भाग कर लो 0 से 0 कट गया 2 से काटेंगे तो 2 पंजे 10 2 निम 18 तो प्राएक्ता क्या अ गई हमारे पास 50 पैसो के सिक्कों की पचास पैसो के सिक्के इसकी प्रायक्ता क्या आ गई हमारे पास पांच बटा नो ये हमारा क्या हो गया उत्तर हो गया अब दूसरे भाग में हमें क्या ग्याद करना है कि रुपे पांच का नहीं होगा हमें प्रायक्ता किसकी ग्याद करनी है कि जो सिक्का निकलेगा वो पांच रुपे का नहीं होना चाहिए तो सबसे पहले हम क्या निकाल लेंगे पांच रुपे का सिक्का होने की प्रायक्ता निकाल लेंगे ठीक है तो यहाँ पे देखो कुल पांच रुपे के सिक्के कितने हैं हमारे पास कुल पांच रुपे के सिक्खे दस है और कुल पीगी बैंक में सिक्को की संख्या क्या है कुल सिक्को की संख्या वो हमारे पास है 180 तो हमें प्रायक्ता ग्याद करनी है किसकी पांच रुपे के सिक्खे होने की पांच रुपे का सिक्का इसकी प्राइक्ता ग्याद करेंगे तो कैसे ग्याद होगी? यहाँ पे कुल पांच रुपे के सिक्खे और भाग में क्या हो जाएगी? कुल सिक्कों की संख्या इससे हमारी क्या निकल जाएगी? प्राइक्ता निकलेगी किसकी पांच रुपे के सिक्खे होने की अब कुल पांच रुपे के सिक्खे कितने है? दस और कुल संख्या कितनी थी हमारी सभी सिक्खों की? 180, 0 से 0 कट गी तो क्या गी? एक बटा 18 आ गई ठीक है? अब हमें एक फॉर्मुला पता है, एक सुत्तर पता है कि कोई भी गटना अगर हमारी होती है उसके होने की और ना होने इन दोनों की गटना का योग क्या होता है? एक होता है ठीक है? अब हमें पांच रुपे के सिक्खे होने की प्राइक्ता तो पता है और नए होने की हमें निकालनी है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे प्राइक्ता पांच रुपे के सिक्खे की पांच रुपे का सिक्का इसकी प्राइक्ता और जमा में प्राइक्ता किसकी पांच रुपे का नहीं होगा पांच रुपे का सिक्का नहीं होगा इन दोनों की प्राइक्ता का जोड बराबर किसके होगा एक के बराबर होगा अब हमें किसकी पता है पांच रुपे का सिक्का उसकी प्राइक्ता पता है एक बटा अठारा जमा में प्राइक्ता किसकी निकालेंगे पांच रुपे का नहीं होगा इसकी प्राइकता हमें ग्यात करनी है तो इन दोनों का योग बराबर किसके एक के तो यहाँ पे क्या जाएगी प्राइकता किसकी पांच रुपे का नहीं होगा रुपे का नहीं होगा किसके बराबर हो गई एक गटा ये एक बटा अठारा है दाइनी साइड जाएगा तो एक बटा अठारा यहाँ पे एक मानेंगे अब इसका लगूतम समापर तक लेंगे तो कितना आ गया यहाँ पे अठारा अठारा को एक से बाकिया अठारा एक से गुना किया अठारा गटा में अठारा को अठारा से बाकिया एक और एक की गुना एक तो अठारा गटा ये क्या हो गया सतरा बटे अठारा हमारे पास क्या आ गया उत्तर आ गया समझ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना